मैं तो कहती हूँ UAPA की धारा Bittu Bajrangi जी के ऊपर लगनी चाहिए, है ना? तो दंगा भड़काने का काम तो उसका था, उसकी जैसी शक्ल खराब है वो ऐसा ही आदमी, उसने गंदी बात बोली कि तुम्हारा जी जा रहा है। भाजपा की पुरानी नीति है, वो ईवीएम ईवीएम के तहत जनता को बरगलाने की कोशिश कर रहा है। मोदी राम मंदिर को लेकर बरगलाने की कोशिश कर रहा है। क्या राम पहले नहीं थे? भगवान जी की प्रार्थना पहले नहीं होती थी? होती थी, पर इस वक्त उन्होंने भाईचारे को सिर्फ खराब किया है। खट्टर की खटारा सरकार को और मोदी की सरकार को लोग पहचान चुके हैं, इन दोनों के अलग अलग सिस्टम है।
मेवात इलाके में लगातार पिछले काफी समय से कांग्रेस का जनाधार देखने को मिला है और अब कहीं ना कहीं जैसे जैसे लोकसभा और विधानसभा चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, वैसे वैसे कांग्रेस पार्टी का जनाधार लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसा इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि आज समाज सेवी कमांडो हिदायत खान ने भी कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करने का ऐलान कर दिया है। हमारे साथ मेवात की वो लड़कियां जो कहीं ना कहीं मेवात के हर मुद्दों को लेकर के जोर शोर से उठाती हैं और मेवात के हित और हक और हकूक की लड़ाई लड़ने का काम करती हैं, कांग्रेस पार्टी में फिलहाल ज्वाइन है। हमारे साथ में रजिया बानो जो माइनॉरिटी डिपार्टमेंट में है और सुरजेवाले के गुट में बताई जा रही हैं। हालांकि किस तरीके से आने वाले चुनाव में कांग्रेस पार्टी का जनाधार रहेगा, किस तरीके की परफॉर्मेंस रहेगी और जिस तरीके से गुटबाजी के चलते पिछली बार हार का मुंह देखना पड़ा, अब की बार क्या रहेगा वो जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, पत्रकार बंधुओं, मुझे समय दिया, कीमती समय के लिए भी आपका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। मैं रजिया बानो, अंतर्राष्ट्रीय ताइक्वांडो खिलाड़ी और राष्ट्रीय स्तर की कुश्ती खिलाड़ी, जैसे कि आप सभी मुझे जानते हैं और मेवात के सभी भाई जो मुझे देख रहे हैं फिलहाल, बहुत शुक्रिया, सभी इतना मान सम्मान और मोहब्बत से हमें नवाजते हैं। बात करते हैं कहाँ हिदायत कमांडो भाई की। आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी है, कांग्रेस पार्टी में उन्होंने अपना विश्वास जताया है और उन्होंने आज आने का निर्णय लिया है कांग्रेस पार्टी में, तो हम बहुत बहुत उनका शुक्रिया अदा करते हैं और welcome करते हैं उनका।
अच्छा, इससे पहले भी क्या कमांडो हिदायत खान से बात हुई थी कि, कि आप इतना अच्छे से समाज सेवा कर रहे हैं, लोगों के बीच में एक अलग पकड़ बना रहे हैं, तो क्यों ना आप हाँ, कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करें और कांग्रेस पार्टी को मजबूत करें?
जी बिल्कुल, और देखिए लोग भी अब कांग्रेस पार्टी पे अपना भरोसा जता रहे हैं और मेवा अभी मेवात की बात करें तो मेवात में लगातार कांग्रेस का जनाधार बढ़ता जा रहा है और जहां की भारतीय जनता पार्टी की एक सीट है सोना की, और वो भी जल्दी कांग्रेस के खाते में हम लोग डालने का प्रयास करेंगे।
मतलब बड़े कॉन्फिडेंस के साथ इस बात को कह रहे हैं।
जी बिल्कुल, लोगों का भरोसा अब कांग्रेस पर है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लगातार जो वो झूठे वादे करती हैं, ना महिलाओं के लिए बोलती हैं, ना रोजगार के देने के लिए बोलती हैं, ना महंगाई को घटाने की बात करती हैं, तो उनके सिर्फ झूठे ये वादे, खोखले वादों से जनता को समझ समझ चुकी है। अब देखिए किसान बेचारे बैठे हुए हैं, किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के झूठे, उनको दो साल वो बैठे रहे, डेढ़ साल बैठे रहे, उन्होंने झूठे वादे किए किसानों के साथ।
तो वहाँ पे भी वो असफल रही। आज हमारे जो नेता हैं श्री राहुल गांधी जी, न्याय यात्रा को लेकर उन्होंने पांच मुद्दे रखे हैं, तो उसको वो लगातार लेके मणिपुर से मुंबई तक चल रहे हैं। तो हमारी पार्टी जरूर आएगी, कांग्रेस पार्टी देश के अंदर आएगी, जरूर आएगी और बहुत बड़े उससे आएगी उपलब्ध।
अच्छा, ये बताइए कि मेवात इलाके के लोगों से क्या कुछ उम्मीद लगाई जा सकती है, क्योंकि मेवात इलाके में दबदबा रहा है कांग्रेस का, कांग्रेस का जो भी कैंडिडेट होता है उसको वोट दिया जाता है, लेकिन उसके बावजूद मेवात इलाके के लोगों के हाथ जो लगती है वो है निराशा।
जी। जी।
ना कोई काम होता है, ना विकास होता है। अगर किसी को जिता के भेज देते हैं तो विपक्ष में रहते हैं।
जी।
तो अब ऐसे में क्या लग रहा है कि पार्टी की कितनी सीटें निकलने की उम्मीदें हैं? क्या सरकार बनेगी या फिर एक बार फिर से वही निराशा हाथ लगेगी?
देखिए, सरकार ज़रूर बनेगी और हमारी पूरी मेवात ही ये चाहती है कि हमारे क्षेत्र के अंदर बदलाव हो और लोगों का यही कहना है कि आने वाले समय में जिस तरीके से अगर कुछ थोड़ा बहुत मार्जिन भी रहा था, सोहना में ले लीजिए या कहीं पे भी ले लीजिए, वो अब की बार नहीं देखने को मिलेगा। अब की बार सौ प्रतिशत कांग्रेस पार्टी हरियाणा के अंदर प्रवेश कर रही है।
अच्छा, यानी सभी पार्टी के जितने भी कैंडिडेट हैं वो चुनावी मैदान में आकर के लोगों के बीच में जाकर कह रहे हैं कि सरकार हमारी बन रही है, चाहे भाजपा की कह लो वो भी बड़ी मजबूती के साथ कहते हैं देखो हमने आ, इन सभी जगह हरा दिया है और अब यहाँ पर भी हम लोग हराने वाले हैं।
देखिए देखिए भाजपा की पुरानी नीति है, वो ईवीएम ईवीएम के तहत जनता को बरगलाने की कोशिश कर रहा है। मोदी राम मंदिर को लेकर बरगलाने की कोशिश कर रहा है। क्या राम पहले नहीं थे? भगवान जी की प्रार्थना पहले नहीं होती थी? होती थी, पर इस वक्त उन्होंने भाईचारे को सिर्फ खराब किया है देश के अंदर। दस साल मोदी की सरकार रही है और उन्होंने सिर्फ और सिर्फ भाईचारे को खराब किया है। आज हम किसी हिंदू भाई से दूर से ही राम राम कर देते हैं ना, तो शायद उनके दिल में ये होता है कि ये मुसलमान आदमी है। तो एक तरीके से उन्होंने पार्टीशन कर दिया है देश के अंदर, तो लोगों के माइंड सेट हो चुके हैं, तो वो सिर्फ इसी चीज के ऊपर वोट को बटोर सकता है। काम के लिए, काम को लेकर देख लीजिए, देश में रोजगार नहीं है, बेरोजगारी फैली हुई है, कैसे कैसे युवा युवा बेरोजगार बैठे हुए हैं, तो मुद्दों की बात तो वो कर ही नहीं सकते कभी भी।
लेकिन पार्टी को फिर अगर ऐसा है कि मुद्दों पे बात नहीं कर रही है तो आपको आंदोलन करने चाहिए, हड़ताल पे बैठ जाना चाहिए। विपक्ष का काम होता है सड़कों पे उतरना, बैठना।
विपक्ष विपक्ष अपना काम कर रहा है। आज से एक साल पहले भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी जी ने चलाई थी और आप सबने देखा था किस तरीके से उसका अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिला। और बट ठीक है, अभी अगर भारतीय जनता पार्टी ये सोचती है कि राजस्थान में वो आ गई है तो इसी तरीके से हरियाणा में आएगी, तो ये इनकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। खट्टर की खटारा सरकार को और मोदी की सरकार को लोग पहचान चुके हैं। इन दोनों के अलग अलग सिस्टम है कि खट्टर को लोग किसानों किसानों के लिए इन्होंने क्या कहा था कि हम लोग अब आपके कर्ज को माफ करेंगे। आज किसान फिर दोबारा उतारू हो गए अपना धरना देने के लिए। तो जब ये किसानों के नहीं हो सकते, गरीबों के नहीं हो सकते, बेटियों के नहीं हो सकते, तो फिर ये किसके होंगे?
अच्छा रजिया, आपसे आपसे एक सवाल है। सवाल ये है कि नूह में इकतीस जुलाई को दो विशेष समुदाय के बीच में हिंसक झड़प हुई, बहुत सारे लोगों की गिरफ्तारियां भी हुई, उनकी जमानत हुई और अब कहीं ना कहीं तैयारियां ये हैं कि जो इनपुट मिल रहे हैं कि UAPA लगाया जा रहा है।
हाँ। हम्म।
तो अब ऐसे में आ, आपका स्टेप क्या रहेगा? अगर हम ये ये कहें कि कांग्रेस पार्टी का स्टेप क्या होने वाला है?
देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा इन्होंने गलत किया है। जिस तरीके से अगर हमारे नेता हैं ममन खान जी, हमारे भाई भी हैं वो, उनके ऊपर UAPA का धारा उन्होंने लगा दी है।
हम्म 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 हम्म
तो विशेष तौर पे इसकी जांच होनी चाहिए क्योंकि ये गलत है।
हम्म
सरासर मोदी अपनी, भारतीय जनता पार्टी अपनी ताल ठोक रही है, देश के अंदर मनमानी चीजें कर रही है, कभी कुछ कर देती है, कभी आरक्षण को पास नहीं करती, कभी कुछ कर देती है वो, तो मनमानी चीजें वो अपनी कर रही है।
हम्म हम्म।
तो इसके लिए इसके लिए हमारी कांग्रेस पार्टी बिल्कुल जहां भी जैसे भी होगा हम लोग संघर्ष करेंगे और न्याय का हक लेके रहेंगे।
लेकिन अभी तक किसी हम्म हम्म लेकिन अभी तक किसी का स्टेटमेंट नहीं आया है।
देखिए, मैं तो कहती हूँ UAPA की धारा Bittu Bajrangi जी के ऊपर लगनी चाहिए, है ना।
हम्म
तो दंगा भड़काने का काम तो उसका था, उसकी जैसी शक्ल खराब है वो ऐसा ही आदमी, उसने गंदी बात बोली कि तुम्हारा जी जा रहा है, तो उसने सबसे बड़ी सबसे बड़ी धारा तो उसी के ऊपर लगनी चाहिए।
हम्म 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 हम्म
और पूरी मेवात हमारी सब भाइयों के साथ है, जो मेरे भाई अंदर जेल में बंद हैं, निर्दोष भाई जो जेल में बंद हैं उनके साथ हैं हम।
हम्म हम्म
हाँ, जो दोषी हैं, जो दोषी पाए जाएंगे इस चीज में, उनके हम साथ नहीं हैं।
हम्म।
बाकी जो दोषी नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल निर्दोष है, उनके साथ हम खड़े हैं।
मतलब ये आप मान रहे हैं कि अगर किसी ने आगजनी की है तो वो दोषी है, उसको सजा मिलनी चाहिए। लेकिन इनकी आपका कहना है कि बहुत सारे बेकसूर लोग भी हैं जो जो जेल गए।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। इस दंगे में जो नूह दंगा हुआ था, इसमें बेकसूर लोग बहुत बंद किए गए, छोटे छोटे मासूम बच्चे भी बंद किए गए और आज तक भी उनकी जमानत नहीं हो पाई है।
हम्म हम्म।
तो इस चीज के हम और हमारी पार्टी हमारी पार्टी की जो विचारधारा है, हम बिल्कुल खिलाफ हैं इस चीज के। और आने वाले समय में देखिए, जो पार्टी का आदेश होगा उसी आदेश के अनुसार हम लोग काम अपना करेंगे।
अच्छा, आप कैसे देखते हैं, बीजेपी पार्टी कह रही है कि सारी सीटें अब की बार मेवात से बीजेपी निकालने वाली है, तो आपको कितनी उम्मीद है, कौन कौन सी सीट निकल रही है?
हम्म। <laughs> कोई सी भी सीट नहीं निकल रही थी, सिर्फ जुमला निकल रहा है यहाँ से तो।
जुमला।
हाँ बिल्कुल, <laughs> कोई सी सीट नहीं निकल रही है। आप आप सर्वे जाके करिए पूरे मेवात के अंदर, और फिलहाल तो आप सोना के अंदर भी जाइए और सर्वे कीजिए कि कौन सी पार्टी निकल रही है।
हाँ। हम्म
हमारे सोना के जो आ, रह चुके हैं एमएलए रह रहे हैं जो फिलहाल, उन्होंने आज तक किसी मुसलमान भाई से तो छोड़ो, किसी हिंदू भाई से भी ये जाके नहीं पूछा कि आपके गांव में कोई काम हुआ है कि नहीं हुआ है।
हम्म हम्म।
रोडों में इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं कि चलना दुश्वार हुआ पड़ा है।
सोना साइड के गांव में।
बिल्कुल सोना आप इधर देखिए तावड़ू के साइड आकर, किसी भी गांव में आज तक उन्होंने ये जाकर किसी बुजुर्ग से ये नहीं पूछा कि आपको कोई दिक्कत है, तकलीफ है, जबकि वो मौजूदा विधायक है।
हम्म हम्म
तो उनका कार्य बनता है कि वो लोगों के बीच में जाएं और काम करें। बिजली को लेकर इतनी परेशानियां रहती है वहां के गाँव में, कोई स्टेप ही नहीं उठाते वो।
हम्म।
तो ऐसे लोगों को गद्दी पे बैठने का हम्म
तो गांव के लोग नहीं जाते हैं क्या? गांव के लोग नहीं जाते वहाँ समस्या लेकर के?
नहीं जाते हैं, उनको नकार दिया जाता है, कोई नहीं सुनाई होती वहां पे।
हाँ, मतलब कोई नहीं सुनता, हम्म हम्म।
भारतीय जनता पार्टी है ना, वो अपने आप में एक बहुत बड़ा अपने आप को वो समझ रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला इसको चेंज करेंगे हम लोग मिलकर। हमारे राहुल गांधी जी की जो विचारधारा है बिल्कुल इसको बदला जाएगा।
चलिए, बदलाव की बातें हो रही हैं, लेकिन बदलाव कब, कहां और कैसे होगा ये वक्त तय करेगा।
बहुत शुक्रिया।
हमने बात की है अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी ताइक्वांडो खिलाड़ी रजिया बानो से, जो मेवात के हक और हकूक़ की आवाज़ों को लगातार उठाती रहती हैं और मेवात के हित के लिए हमेशा चिंतन और मनन करती रहती हैं।
ताइक्वांडो खिलाड़ी, हाँ।